देश में लोकसभा चुनाव का महौल बन चुका है लोकसभा चुनाव 2024 से कई माइनों में अन्य आमचुनावों से भिन डिख रहा है यहां बड़े बड़े दिगज वोटरों की सहानुभूती हासल करने के लिए और उनके मत को अपने पक्ष में करने के लिए तरह तरह के तरीकी अपना रहे हैं कोई मतदताओं के साथ एक बहावनात्मा के तार जोडने की जुगत में हैं तो कोई इसके लिए उनके बीच जाकर उनके काम में हाथ बटा रहा है तो कोई उन्ही की तरह बनकर उनका काम करके दिखा रहा है तो आईए आज की सी रिपोर्ट में हम जानते हैं कि ऐसे कौन कौन से नेता हैं जो इस तरह के कारियों को अंजाम दे रहे हैं नमस्कार मैं हूँ राकिस कुमार और आप देखना सुरू कर चुके हैं पंजाब केसरी डाट कॉम अपने तरीके से लोगों के बीच जाकर उनसे समवाद साफिल करने के अलग अलग काम करने में सबसे आगे कौंगरस नेता राहुल गांदी है हेलिकॉप्टर में तकनिकी गड़बडी आ जाने के बाद राहुल ने अभी सहडोल में रात गुजारी थी वहाँ वे समानी से धाबे पर गए और डिनर किया फिर सुबा में जब कॉमरेस नेता राहुल गांदी का काफिला उमरिया की ओर जा रहा था तो रास्ते में आदिवासी महिला को महुआ फूल बिनते देख रुक गए इसके बाद उन्होंने भी महुआ फूल बिनकर जमा किया और महिलाओं को दे दिया इसाम चुनाव वोटरों के बीच जाकर उनसे इमोस्टनल एरिस्ता बनाने की कोसिस में सिर्फ राहुल गांधी नहीं बलकी बिहार से बीजेपी के कदावन नेता और साड़न लोगसवा शेतर से प्रत्यासी राजी प्रताप रूडी भी लोगों के बीच जाकर उनकी तरह उनके काम में हाथ बटाकर चुनाव परचार कर रहे हैं राजी प्रताप रूडी अभी कुछ दिनों पहले चुनाव परचार के दौरान गाउं के एके ठेले में पहुंचकर वहाँ चौमिन बनाकर लोगों को खिलाया ऐसा करते उन्होंने अपना वीडियो बाद में सोसल मीडिया पर डाला था इधर मर्दे परदेश में एक हिंद्रिय मंत्री और बीजेपी निता माधव राव सिंधिया के परचार परचार में उनके बेटे महा आर्यन सिंधिया समोसे तलते और भजन गाते दिखे इन दिनों वे अपने पिता के लिए श्रेतर में जाकर खूब प्रचार परसार कर रहे हैं और आम लोगों की बीच जाकर उनकी रोजमर्रा की गति वीदियो में सामिल होकर उनके जैसा दिखने का प्रयास कर रहे हैं इस काम में चुनाव में अपने पिता के लिए महा आर्यन भी और लोगों का दिल जीतने के लिए काफी कोशिस कर रहे हैं सुर्खियों में रहने वाले सुहिल देव भारती समाज पार्टी के नेता उंप्रकास राजबर का अभी दो दिन पहले ही गेहों की फसल काटते वीडियो सामने आये था अब गेहों की फसल कटाई का समय है ग्रामीन शेतर में किसान महिला पुरूस एकजूट होकर खेतों में गेहों की फसल कटाई कर रहे हैं ऐसे में राजबर खेतों में वोट मांगने के लिए पहुंचे और उनके साथ खेत में सहानुभूती लेने के लिए मदद के तौर पर गेहों की फसल काटने लगे इसी तरह मंगलवार को इटावा लोकसवा सेतर से समाजवादी पाठी के प्रत्यासी जितेंद्र दोहरे ने भी चुनाव प्रचार के लिए मसिन से चारा काटने में लोग की मदद करते दिखे इटावा के मर्थना विदानसवा में वोट मांगते समय गाउंगाउं में भ्रमन करते हुए एक जगा सुबह जल्दी पहुंच गए वहां महिला कुट्टी मसिन से चारा काट रही थी बस जितेंद्र दोहरे भी उनके साथ चारा काटने में मदद करने लगे अलवर लोकसवा सीट से भाजपा के प्रत्यासी भुपेंद्र यादव का खेत में काम करने का अंदाज खुब वरल हो रहा है लोग इनको खास पसंद कर रहे हैं चुनाव प्रिचार के दोरान भुपेंद्र यादव मुंडावर पहुंचे वहां खरेट गाओं में वे अचानक के खेत में पहुंचकर महिलाओं का हाथ बटाने लगे अलवर वासपास शेतर में इस समय गेहों की फसल की कटाई चल रही है ऐसे में भुपेंद्र यादव खेत में महिलाओं के साथ लावनी करने लगे दिन की कड़क्ती धूप में भुपेंद्र यादव को खीत में काम करता देख लोगों की भीड जमा हो गई निताओं के दोरा चुना प्रचार के दोराने जनता से इसे तरह से संपर के साधना और जनता को लुभाना इसे आप कैसे देखते हैं हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइएगा साथी आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सेर कर दिजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए फिलाल के लिए मुझे दीजी इजाज़त देखते रही है पंचाब की सरी आपका बहुत बहुत धन्यवाद